अब होगा जंगल में मंगल क्योंकि मेकर्स ने अक्षे कुमार के फिल्म वेलकम 3 पर काम स्टांट कर दिया है फिल्म का नाम करन भी हो गया है और इसकी रिलीज डेट भी फाइनल हो गई है जी हाँ Welcome 3 अब Welcome 3 नाम से नहीं बलकि Welcome to the Jungle नाम से जाना जाएगा और अक्षे कुमार समेट बाकी के स्टार कास्ट मिलके अगले साल Christmas Day के मौके पर जंगल में मंगल करेंगे दरसल अक्षे कुमार स्टार फिल्म Welcome to the Jungle को लेकर अब अपडेट आई है कि मेकर्स ने फिल्म को लेकर तयार यहां शुरू कर दी है और अब इसको दिसंबर 2024 के Christmas पर रिलीज करने की प्लानिंग कर रहे हैं अक्षे के फिल्म को Christmas के मौके पर रिलीज करने की प्लानिंग इसलिए भी की गई है क्योंकि मेकर्स ने अक्षे के साथ वाली Welcome को साल 2007 में Christmas के मौके पर ही रिलीज किया था ऐसे में इसके तीसरे पार्ट को भी Christmas पर रिलीज की अपडेट के बाद से कयास लगने लग गए है कि Welcome 3 भी कमाल करेगी फिल्म को दर्शुकों का प्यार मिलेगा और बॉक्स ऑफिस पर अक्षे का दमदार अंदास देखने को मिलेगा Welcome 3 जाम फार कमाई करेगी और तो और कहां जा रहा है कि फिल्म का क्लाइमिक्स आपकी सोच से परे होने वाला है अब तक एक्षन वाले फिल्म में ही larger than life हुआ करती थी लेकिन आप Welcome 3 जैसी कॉमेडी फिल्म भी larger than life होने वाली है इसी के साथ अपडेट ये भी है कि इसी साल सितंबर अक्टूबर में इस फिल्म को फ्लोर पर लाया जाएगा खबर है कि हेरा फेरी 3 और Welcome 3 यानी की Welcome to the Jungle इन दोनों फिल्मों की शूटिंग सितंबर अक्टूबर में शुरू होने वाली है आपकी जानकारी के लिए पिता देंगी अगस्त के महीने में ही अक्षर कुमार, संजेदत, अर्शल वार्सी, दिशा पतानी, चाक्रिन फर्णांडीस, फिरोज नाडियाडवाला और एहमद खान Welcome 3 के फोटो शूट के लिए एमपायर स्टूडियो में मिले थे वे जल्दी ही इस फोटो शूट के साथ फिल्म की अनाउंसमेंट करने की प्लानिंग भी बना रहे हैं अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कि फिल्म को लेकर बागी के अपडेट कब तक रिवील होते हैं इसकी अनॉंसमेंट कब तक होती है साथ ही फिल्म के में विलन के रूप में किसको ऑन बोर्ड किया जाता है ये भी देखने वाली बात रहेगी वैसे आप बताईए आपको क्या लगता है Welcome to the Jungle के Christmas release का फायदा अक्षे को पहुँचेगा और पहले पांट की तरह ही ये फिल्म भी Christmas release का benefit लेकर खुब कमाई करेगी बताईए अपनी राय नीचे comment section में कर पाइए